प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने ऑस्ट्रिया दौरे के दौरान वियना में चांसलर नेहमर के साथ बातचीत की। दोनों नेताओं के बीच कई मुद्दों पर चर्चा भी हुई। बैठक के बाद पीएम मोदी और चांसलर ने संयुक्त प्रेस कॉन्फ्रेंस की। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने कहा कि उन्हें अपने तीसरे कार्यकाल की शुरुआत में ऑस्ट्रिया आने का अवसर मिला। संयुक्त प्रेस वार्ता में पीएम मोदी ने कहा कि आज मानवता के सामने जलवायु परिवर्तन और आतंकवाद जैसी चुनौतियों पर विचार साझा किए। उन्होंने कहा कि हम संयुक्त राष्ट्र संघ और अन्य अंतर्राष्ट्रीय संस्थाओं में रिफॉर्म के लिए सहमत हैं ताकि उन्हें समकालीन और असरदार बनाया जाए। ऑस्ट्रिया के चांसलर के साथ संयुक्त प्रेस वार्ता में प्रधानमंत्री मोदी ने कहा कि आपसी सहयोग को और मजबूत करने के लिए नई संभावनाओं की पहचान की है। उन्होंने कहा कि ये निर्णय है कि संबंधों को स्ट्रैटेजिक दिशा प्रदान की जाए। आने वाले दशक के लिए सहयोग का खाका तैयार किया गया है। संयुक्त प्रेस कॉन्फ्रेंस के दौरान प्रधानमंत्री मोदी ने चांसलर नेहमर के प्रति उनकी मित्रता के लिए आभार प्रकट किया और भारत यात्रा करने के लिए निमंत्रित किया।
इंफ्रास्ट्रक्चर विकास, innovation, renewable energy, hydrogen, water and waste management, artificial intelligence, quantum जैसे क्षेत्रों में एक दूसरे के सामर्थ्य को जोड़ने का काम किया जाएगा। दोनों देशों की युवा शक्ति और आइडियाज को कनेक्ट करने के लिए स्टार्टअप ब्रिज को गति दी जाएगी।
इस बीच प्रधानमंत्री आज दिल्ली में प्रख्यात अर्थशास्त्रियों के साथ संवाद करेंगे। प्रधानमंत्री आगामी केंद्रीय बजट पर भी अपने विचार साझा करेंगे और सुझाव देंगे।